आसमान में जब बादल होते हैं तब आपको ऐसे कई सलाहकार मिलते हैं कि वो कहते हैं कि भाई ऐसी सिचुएशन में आपको सिस्टेमिक वाली दवाइयों का इस्तेमाल आपके फसलों के ऊपर नहीं करना है। अगर आप सिस्टेमिक वाली दवाइयों का इस्तेमाल करेंगे तो आपको उस सिस्टेमिक वाली दवाई के रिजल्ट बिल्कुल नहीं मिलेंगे, जीरो प्रतिशत रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि सिस्टेमिक वाली दवाइयाँ तो बादल होते वक्त काम ही नहीं करती है। तो उनका ऐसा सेंटेंस है। और उनका एक और सजेशन आपको ऐसा मिलता है कि भाई ऐसी सिचुएशन में आपको सिर्फ और सिर्फ कॉन्टैक्ट वाली दवाइयों का इस्तेमाल करना है। तो क्या सच्चाई है और क्या झूठ है, ये सब बातें आपको अच्छे से बताने के लिए, विस्तार से बताने के लिए, एक आपको एक मतलब आपका नुकसान ना हो ये बताने के लिए आज का ये वीडियो बना है। तो बने रहे मेरे साथ वीडियो के अंत तक। मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों ये बात समझने के लिए आपको साफ मौसम और ख़राब मौसम में क्या फ़र्क है ये बात समझनी पड़ेगी। आपके ख़राब मौसम में क्या होता है, आपके आसमान में बादल होते हैं। आसमान में बादल होने के कारण आपके ज़मीन पर जो आपके सूर्य प्रकाश होता है वो बहुत ही कम तीव्रता से पड़ता है, नहीं पड़ता है ऐसा कोई नहीं बोल, बोल सकता, क्योंकि आप देखो भाई सूर्य प्रकाश जब नहीं पड़ता है तब रात जैसा अंधेरा हो जाता है और हमें सामने का आदमी दिखाई भी नहीं देता है। और जब आपके बादल होते हैं आसमान में, ख़राब मौसम होता है, तो ख़राब मौसम में भी आपको सामने वाला आदमी अच्छे से दिखाई देता है, भले सनलाइट कम हो लेकिन आदमी दिखाई देता है। ये बात आप अच्छे से समझ लो। मेरे कहने का तात्पर्य इतना ही है कि भाई जो सूर्य प्रकाश पड़ता है वो कम तीव्रता से भी आपके ज़मीन पर ख़राब मौसम में भी पड़ता है। और दूसरी बात, जब साफ मौसम होता है तो कोई बात ही नहीं रहती भाई, फुल इंटेंसिटी के इंटेंसिटी से आपका सूर्य प्रकाश आपके ज़मीन के ऊपर पड़ता है। तो ये बात आप अच्छे से समझ लो कि भाई ख़राब मौसम और साफ मौसम किसे कहते हैं। तो दोस्तों ख़राब मौसम और साफ मौसम अगर आपको पता चल गया, ये बताने का कारण और तात्पर्य इतना ही था कि भाई आपके साफ मौसम में सभी दवाइयाँ काम करती है, आपकी सिस्टेमिक वाली दवाइयाँ हो गई या फिर कॉन्टैक्ट वाली दवाई हो गई, सब तरीके से सब दवाइयाँ अच्छी तरीके से काम करती है साफ मौसम में। लेकिन वही बादल जब आसमान में आ जाते हैं, ख़राब मौसम जब हो जाता है, तब आपको सिस्टेमिक दवाइयाँ इस्तेमाल करने की जो इजाज़त है वो ऐसे लोग आपको नहीं देते। क्यों नहीं देते? वो उनका कहना इतना ही कि ये दवाइयाँ ऐसे ख़राब मौसम में काम नहीं करती है। तो ख़राब मौसम में आपके साफ मौसम की तुलना में सिर्फ इतना ही फ़र्क होता है कि जो आपका सनलाइट होता है वो आपके ज़मीन पर कम तीव्रता से पड़ता है। तो वो कम तीव्रता यानी कि उसको लक्स में मेजर किया जाता है। तो कम लक्स में पड़ने के कारण बात इतना ही हो जाता है कि सनलाइट कम लक्स में हो तो जो पौधे की जो प्रक्रिया होती है वो बहुत ही धीमी गति से हो जाती है। वो जो आपके सिस्टेमिक वाले जो फंजीसाइड हो गए, इंसेक्टिसाइड हो गए या फिर जो भी दवाई हो आपकी सिस्टेमिक वाली, तो ख़राब मौसम में बादल होने के कारण आपका सनलाइट कम होता है, तो आपके पौधे के जो फंक्शन है वो भी बहुत ही धीमी गति से होता है। और वो जो फंक्शन है वो धीमी गति से होने के कारण आपके देखो भाई मैं आपको हर एक वीडियो में हर दवाई का रेन फास्टनेस बताता रहता हूँ। तो रेन फास्टनेस मतलब क्या होता है, सिस्टेमिक दवाइयों को पौधे के अंदर जाने का जितना समय लगता है उसको हम रेन फास्टनेस कहते हैं। ये आपने तो अभी तक तो जान ही लिया है। तो ये जो रेन फास्टनेस है आपके सिस्टेमिक वाली दवाइयों को पौधे के अंदर जाने के लिए लगने वाला समय, तो ये जो रेन फास्टनेस है वो आपके ख़राब मौसम में उसकी जो अंदर जाने की जो एक वक्त लगता है उसको, वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि जो उसका सनलाइट कम होने से उसके जो फ़ंक्शन है वो धीमे हो जाते हैं। आप देखो यही उसका एक कारण है, बाकी कुछ भी कारण नहीं। लेकिन एक बात ऐसी नहीं है कि भाई आपके सिस्टेमिक वाली दवाइयाँ खराब मौसम में बिल्कुल भी काम नहीं करती, ये मेरा कहना है और इसके ऊपर मैं प्रूफ भी आपको कर सकता हूँ, जो कि मैं आपको खास बात में बताने वाला हूँ। तो खास बात बताने से पहले इतनी बढ़िया वाली जानकारी आपको मिल रही तो इस चैनल के ऊपर आपको पहले तो सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना चाहिए और जिनको ये जानकारी अच्छी लगती हो भाई लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर भी इस वीडियो को कर सकते हो। तो अभी हम चलते हैं खास बात की तो दोस्तों ऐसे जो सलाहकार होते हैं कि जो आपको कहते हैं कि भाई ख़राब मौसम में आसमान में बादल होते वक्त आपकी सिस्टमिक वाली दवाइयाँ काम नहीं करती, तो वो आपको क्या कहते हैं भाई आप सिस्टमिक वाली दवाइयाँ बारिश के मौसम में या फिर जब भी आसमान में बादल आ जाते हैं तब इस्तेमाल मत करो। तो ऐसी सिचुएशन में आप उनका अगर कहना मान जाते हो तो आपको पता है भाई कॉन्टैक्ट में तो ज़्यादा डिसीज़ कंट्रोल नहीं होता है, क्योंकि जगह जगह पे उसको कवरेज सौ प्रतिशत नहीं मिलता है और सिस्टमिक वाली दवाइयाँ उससे ज़्यादा कवरेज पा लेती है। तो अगर ये कवरेज अच्छे से नहीं हुआ तो कॉन्टैक्ट वाली दवाई का ही इस्तेमाल करते रहोगे तो वहाँ पे डिसीज़ आ जाता है और बाद में आप उस सलाहकार के पास जाओगे तो वो आपको अलग अलग तरह की सिस्टमिक वाली दवाइयाँ ज़रूर दे देगा। अगर आप इसको, आप मेरे बात से सहमत नहीं हो तो आप मेरे एक, मेरे साथ एक प्रयोग भी कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको जो सलाहकार बताता है कि भाई आपको आसमान में जब बादल होते हैं तब आपको सिस्टमिक वाली दवाइयों का इस्तेमाल नहीं करना है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको एक ही काम करना है कि उसका मानना है, हाँ भाई मैं तेरा मानूंगा, कौन सी दवाइयाँ डालना है वो बोल दे। तो आपको क्या करना है, सिर्फ आपको वो बोलने का नाटक करना है कि हाँ भाई मैंने तेरी सब दवाइयाँ डाल दी। दो तीन दिन बाद आपको क्या करना है, उसको फिर से कॉल करना है, भाई मेरे ऊपर तो बहुत सा ब्लाइट आ गया है, बहुत सा ये थ्रिप्स आ गया है, जो भी आपकी दिक्कत होती थी अब आसमान में जब बादल थे खराब मौसम में, वो वो दिक्कत आपको वो बड़ा चढ़ा के आपको उसको बोलनी, तो उसके मुँह से तुरंत आपको सिस्टेमिक वाली दवाइयाँ निकलेगी। तब आप अच्छे से समझ जाना कि भाई सिस्टेमिक दवाइयाँ अगर रोग आने से पहले काम नहीं करती थी और रोग आने के बाद कैसे काम करने लगी। तो भाई ये झूठे में आप फंस जाओगे तो आपका बहुत सारा नुकसान भी हो सकता है। तो इस झूठ से बचने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इस रूमर को, यानी कि जो अफवाह है, इसको ज़्यादा मत फैलाओ। तो आपके आसमान में जब बादल होते हैं तब भी आपकी सिस्टमिक वाली दवाइयाँ आपके पौधों में बहुत ही अच्छी तरीके से काम करती है। तो ऐसे अफवाहों से अगर बचना है तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।